महाराष्ट्र में राजनीतिक प्रहसन अभी जारी है। कल एकनाथ शिंदे ने अपने विधायकों को संबोधित करते हुए गुवाहाटी के पांच तारा होटल में कहा था कि चिंता की कोई बात नहीं, एक नेशनल पार्टी है जो सुपर पावर है और जिसने पाकिस्तान तक को दुरुस्त कर दिया, उसने भी हमारे कदम को ऐतिहासिक बताया है और उसने कहा है कि पूरी मदद करेंगे। शिंदे का यह बयान बाहर आया तो हंगामा मच गया। तो आज एकनाथ शिंदे ने भूल सुधार कर ली और उन्होंने कहा कि नहीं, BJP से हमारा कोई संपर्क नहीं, BJP से कोई लेना देना नहीं। BJP भी कह रही कि हमारा कोई लेना देना नहीं। औपचारिक तौर पर दोनों ने अब ये पोस्चरिंग ले ली, लेकिन राजनीति में जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं। उद्धव ठाकरे और उनके मुट्ठी भर विधायकों की स्थिति बड़ी कारुणिक हो रही है। लग रहा है कि रेत की तरह उनके हाथ से विधानमंडल दल ही नहीं खिसका, पार्टी का पार्टी ही खिसकी जा रही है। इसीलिए अब उद्धव संगठन पर जोर दे रहे हैं कि अगर सरकार जाए तो संगठन बचा लो। लेकिन बड़ा सवाल यह कि क्या संगठन बचा पाएंगे या सरकार और संगठन दोनों गंवाएंगे? क्योंकि सरकार अस्थाई चीज है, टेम्परेरी चीज है और ऑर्गेनाइजेशन स्थायी चीज है, परमानेंट चीज है। तो क्या उद्धव ठाकरे की अब लड़ाई संगठन बचाने की? एक तो सवाल बड़ा ये, और दूसरा इससे भी बड़ा सवाल जो शिवसेना, भाजपा, सपा, कांग्रेस इस सबसे परे जाकर है, वो सवाल ये ये मेरे मन का सवाल है जो मुझसे तमाम आ, मेरे आ, देश के जो तमाम सामान्य जन हैं उन्होंने कहा कि ये सवाल उठना चाहिए। जैसे हम और आप विक्रम टेम्पू में सफर नहीं कर सकते जिस बिंदास अंदाज में, हम और आप रेल और बस का किराया टिकट नहीं खरीद सकते जितने फ्रिक्वेंटली जिस अंदाज से, उस ढंग से देश और समाज की सेवा में रात दिन अहर्निश चिंतित और व्यग्र रहने वाले ये माननीय उससे ज्यादा बेलौस अंदाज में चार्टर्ड विमानों से घूम रहे हैं। निजी विमान ऐसे उड़ रहे हैं मुंबई के आकाश से आसाम के आकाश तक, यत्र तत्र सर्वत्र, जिससे चौराहे पर टेम्पू नहीं दौड़ सकते। ये पैसा कहां से आता है? एक घटना का मसला नहीं, जितनी घटनाएं आपने ऐसी देखी होंगी राजनीतिक प्रहसन की, उन सब घटनाओं को सामने दिमाग में रखिए और जरा सोचिए ये पैसा कहां से आता है।
जैसे आप मामा के ढाबा पर खाना नहीं खा सकते, आप सोचेंगे कि भाई एक सब्जी मंगा लो, एक दाल मंगा लो, रोटी उतने से खा लो, ज्यादा विस्तार में मत जाओ, बिल बढ़ जाएगा ढाबे पर। उससे ज्यादा बेलौस अंदाज के साथ ये देश सेवक लोग पांच तारा और सात तारा होटल में रहते हैं। क्या वो होटल चलाने वाले लोग भी देश सेवक हैं? कि वो देश सेवक देश सेवक की निःशुल्क सेवा कर रहा है? और अगर नहीं तो ये पैसा कहां से आता है? क्या ये पैसा वो लोग प्रायोजित करते हैं इस तरह के कार्यक्रम जिनको संभावित सरकार से कोई आर्थिक लाभ दिखता है? आखिर आता कहां से है पैसा? दसियों दसियों दिन रिसोर्ट में, होटल में, इस तारा, पांच तारा, सात तारा, चार्टर्ड विमान, झूमझाम, ये जो परिदृश्य है, इस सबको जरा गौर से देखिए। क्या ये भारत के स्वस्थ लोकतंत्र की निशानी है? क्या ये तस्वीर वो है जिसकी कल्पना कतार के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति ने कभी की होगी? लाइन के आखिर में खड़ा जो इंसान है और उन तमाम इंसानों को एक साथ जोड़ दीजिए तो जो चेहरा बनता है वही तो चेहरा भारत माता का है। क्या वो चेहरा ये है? चार्टर्ड विमानों में लकदक कपड़े पहनकर उड़ते और पांच तारा होटलों में पांव फैलाकर आराम से अंजीर का जूस पीते हमारे राष्ट्र सेवक, देश सेवक, नगर सेवक, समाज सेवक।